कुछ ही दिन पहले iPad ten generation launch हुआ और आप अगर एक गेमर हो और आप अगर iPad ten generation को परचेस करने के लिए सोच रहे हो, स्पेशली आप अगर PUBG या फिर B G M I जैसे गेम खेलते हो, तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन ज़रूर आ रहा होगा, क्या हम लोग को नाइन्टी एफ पी एस देखने को मिलता है iPad ten generation में? वेल, तो मैं आप लोग को बता दूं, iPad ten generation में हम लोग को PUBG B G M I खेलते टाइम नाइन्टी एफ पी एस बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलता है। लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी iPad nine generation है या फिर आपके किसी दोस्त के पास है iPad nine generation, तो अगर आप लोग PUBG या फिर B G M I को ओपन करके अगर आप लोग ग्राफिक्स सेटिंग्स में जाते हो ना, वहाँ पर आप लोग को क्लियरली शो होगा नाइन्टी एफ पी एस। फिर आप लोग सोच रहे हो कि यार iPad ten generation में हम लोग को नाइन्टी एफ पी एस देखने को नहीं मिलता, लेकिन इसका ही एक पुराना वाला वर्जन जो कि iPad nine generation, जो कि अभी के टाइम से एक साल पुराना डिवाइस है, उसमें हम लोग को नाइन्टी एफ पी एस देखने को मिलता है। और ये जो नया डिवाइस है iPad ten generation, ये तो इसका एक अपग्रेड वाला वर्जन है ना, मतलब इसी साल का एक नया डिवाइस है iPad ten generation, उसमें क्यों नहीं नाइन्टी एफ पी एस? इसी डाउट को आज हम लोग क्लियर करने वाले हैं, क्योंकि PUBG खेलते टाइम जो नाइन्टी एफ पी एस का मज़ा है ना, मतलब बहुत ही ज़्यादा गेम आपका बटर स्मूथ की तरह चलेगा। और वो चीज़ अगर आपको किसी एप्पल डिवाइस में देखने को मिलता है ना, मतलब एप्पल का आईपैड या फिर आईफोन में आप अगर नाइन्टी एफ पी एस में खेलते हो तो आपको बिल्कुल भी फ्रेम ड्रॉप्स देखने को नहीं मिलता है। लेकिन आप में से अस्सी परसेंट व्यूअर्स ऐसे जो लोग मेरे वीडियोस तो डेली देखते हो लेकिन इस चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं करते, तो अगर आप लोग सब्सक्राइब कर दोगे ना, उससे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लेकिन नाइन्टी एफ पी एस हम लोग को PUBG या फिर B G M I खेलते टाइम एक्जैक्टली कौन कौन सा डिवाइस में देखने को मिलता है, इसका आंसर बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, क्योंकि किसी भी डिवाइस का जो डिस्प्ले रहता है ना, वो एक सेकंड में जितना फ्रेम्स को आपका डिस्प्ले में शो करता है उसको ही हम लोग बोलते हैं फ्रेम्स पर सेकंड, जो फ्रेम्स आपका डिवाइस में पर सेकंड में शो होता है बेसिकली। तो आप लोग जब डिवाइस परचेज करते हो तब उसका स्पेसिफिकेशन वगैरह चेक करते हो ना कि उस डिवाइस का जो डिस्प्ले है वो एग्जैक्टली हम लोग को कितना हार्ज का है, तो बेसिकली वो उतना मैक्सिमम फ्रेम्स का आपका डिवाइस में शो करता है। एज ए एग्जांपल अगर आपको बताऊं तो किसी भी डिवाइस का अगर जो डिस्प्ले रहता है वो अगर सिक्सटी हार्ज का है तो इसका मतलब क्लियरली सिंपल है कि वो डिवाइस का जो डिस्प्ले है वो सिक्सटी फ्रेम्स को मैक्सिमम टाइम आपका डिस्प्ले में शो कर पाएगा। लेकिन लास्ट ईयर में जब iPad nine generation launch हुआ था तब उस टाइम बहुत सारे लोगों ने iPad nine generation को परचेस किया था और कुछ ही दिन बाद उसका अनबॉक्सिंग जब वीडियो बना था बहुत सारे लोगों ने, तब जैसे ही वो लोग ने PUBG या फिर B G M I को इंस्टॉल किया था ना, तो तुरंत ही वहाँ पर शो कर रहा था नाइन्टी एफ पी एस। और ये चीज़ को देख के जितने भी सारे गेमर्स थे या फिर आईपैड लवर्स थे ना, जो लोग स्पेशली iPad nine generation के बारे में बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे, वो लोग ने जैसे ही इस चीज़ को देखा टोटली मतलब हिल गया था बिल्कुल ही। इवन मैं भी उस टाइम शॉक्ड हो गया था कि iPad nine generation में हम लोग को नाइन्टी एफ पी एस देखने को मिल रहा है, क्योंकि iPad nine generation में नाइन्टी एफ पी एस तभी पॉसिबल है जब iPad nine generation में हम लोग को नाइन्टी हर्ट्ज का डिस्प्ले या फिर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का जो एप्पल का प्रमोशन डिस्प्ले होता है ना, वो देखने को मिलता है। लेकिन एप्पल वाले जब लॉन्च कर रहे थे iPad nine generation को, उस टाइम में भी इसके बारे में किसी भी जगह पे मेंशन ही नहीं किया था। इवन जब वेबसाइट पर इसको मतलब लॉन्च कर दिया गया था, जब वहाँ से परचेस कर सकते थे, जब डिवाइस का डिटेल्स में हम लोग जाते थे ना, वहाँ पर भी कुछ भी ऐसा शो नहीं कर रहा था कि हम लोग को नाइन्टी हर्ट्ज या फिर वन ट्वेंटी हर्ट्ज का प्रमोशन डिस्प्ले देखने को मिलेगा। तो अचानक से नाइन्टी एफ पी एस किस लिए आ गया था? तो बेसिकली ये जो प्रॉब्लम था ये हुआ था PUBG या फिर B G M I के ग्लिच के वजह से। और ये ग्लिच एक ऐसा है जो अभी तक फिक्स नहीं हुआ है। अभी भी अगर आपके पास iPad नाइन जनरेशन है, किसी दोस्त के पास है, तो अगर आप लोग इंस्टॉल करोगे ना PUBG मोबाइल को और बस वहाँ पर फ्रेम रेट पे जाओगे तो वहाँ पर आप लोग को नाइन्टी एफ पी एस शो करेगा। लिटरली ये ग्लिच को फिक्स होना चाहिए, क्योंकि भले ही आप लोग नाइन्टी एफ पी एस आप लोग PUBG में सिलेक्ट तो कर लोगे, लेकिन आप एक्चुअल में सिक्सटी एफ पी एस में खेल रहे हो, क्योंकि नाइन जनरेशन का जो डिस्प्ले वो सिक्सटी हर्ट्ज का है। तो सिक्सटी हर्ट्ज का डिस्प्ले किस तरीके से नाइन्टी फ्रेम्स को पर सेकंड में शो कर सकता है? वो तभी पॉसिबल है जब वो डिवाइस का जो डिस्प्ले रहता है वो जब वन ट्वेंटी हर्ट्ज या फिर नाइन्टी हर्ट्ज का डिस्प्ले होगा। तो ये चीज़ एक टोटली ग्लिच था जो अभी तक फिक्स नहीं हुआ है। PUBG मोबाइल में हर एक बार अपडेट तो आ जाता है, लेकिन इस चीज़ का कोई भी यूज़र एड्रेस ही नहीं करता और ना ही PUBG मोबाइल का जो डेवलपर्स रहता है वो लोग इस चीज़ को फिक्स करते हैं। चलो इससे कुछ भी ख़राब तो नहीं हो रहा ना, लेकिन आप लोग इतना एक्सपेक्ट मत करो कि नाइन्टी एफ पी एस आप लोग को iPad नाइन जनरेशन में देखने को मिल जाएगा, जिसमें हम लोग को ए थर्टीन चिप देखने को मिलता है। उससे भी बहुत ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर वाला आईपैड का लाइनअप में ही है, लेकिन स्टिल उसमें हम लोग को सिक्सटी एफ पी एस देखने को मिलता है। क्योंकि भले ही जो प्रोसेसर है वो कितना भी पावरफुल हो जाए, आपका डिवाइस का जो डिस्प्ले रहता है वही अगर सिक्सटी हर्ट्ज का होगा तो नाइन्टी एफ पी एस में शो करने का कोई सा भी चांस नहीं है। सेम चीज़ हम लोग को iPad Air five में भी देखने को मिलता है, जिसमें एम वन चिप होने के बाद भी उसका जो डिस्प्ले वो सिक्सटी हर्ट्ज है, इसीलिए उसमें सिक्सटी एफ पी एस ही हम लोग को देखने को मिलता है। और अगर iPad का लाइनअप में आप लोग अगर नाइन्टी एफ पी एस देखना चाहते हो ना, तो वो एक्चुअल में आप लोग को जो iPad Pro है उसमें ही देखने को मिलेगा, और किसी भी iPad में हम लोग को नाइन्टी एफ पी एस देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि iPad का लाइनअप में बस iPad Pro के अलावा और किसी भी डिवाइस में हम लोग को जो Apple का वन ट्वेंटी हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट वाला जो डिस्प्ले रहता है, Apple जिसको बोलते हैं प्रमोशन डिस्प्ले, वो iPad Pro के अलावा और किसी भी डिवाइस में नहीं है। तो बेचारा iPad ten generation का यहाँ पर कुछ भी गलती नहीं है, क्योंकि उस बेचारे का जो डिस्प्ले है वो सिक्सटी हर्ट्ज का है, तो कैसे वो नाइन्टी पे शो करेगा? तो वो सिक्सटी एफ पी शो करता है, बहुत ही ज़्यादा लेजिट शो कर रहा है। आपको iPad ten generation, iPad mini six, iPad Air five या फिर iPad नाइन जनरेशन, ये सारे जो iPad है ये सब में हम लोग को सिक्सटी हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिलता है। लेकिन बस iPad नाइन जनरेशन में PUBG के ग्लिच के वजह से नाइन्टी पे शो कर रहा है। तो इसीलिए आप लोग इस चैनल का डेली व्यूअर्स भी बन जाओ यार, इसी तरह के अच्छा अच्छा कंटेंट आप लोग को देखने को मिलेगा। और अस्सी परसेंट व्यूअर्स तो मेरे वीडियोस डेली देखते हो, तो सब्सक्राइब कर दो यार। और एक सौ पचास लाइक्स का हमारा लाइक गोल है, ये भी कंप्लीट कर दो। तो that's it for the video guys, मैं मिलूंगा नेक्स्ट वाला वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।